नमस्कार दोस्तों, क्या सुई और ब्लेड पानी में तैर सकती है? क्या यह संभव है? क्या वैज्ञानिक रूप से ये तथ्य है या सिर्फ एक मिथ? जानेंगे सब कुछ तो चश्मा उतारिए, दुनिया देखते हैं खुली आँखों से। ये देखते हैं एक जादू। तो दोस्तों देखिए ब्लेड और सुई किस तरह पानी में तैर रही हैं। तो यह वैज्ञानिक रूप से संभव तो है ही, और इसके पीछे का साइंस क्या है इसके बारे में हम अभी जानेंगे। पहले आप देखिए किस प्रकार ये पानी में तैर रही हैं, और देखिए हम इसे इसके पॉट को किसी भी तरह घुमाएंगे पर इनकी जो डायरेक्शन है वो वैसी की वैसी ही रहती है, क्योंकि ये नॉर्थ या पोल साउथ से आकर्षित होती हैं और इसे आकर्षण में और ये आपस में एक दूसरे से भी कभी-कभी आकर्षित होती हैं, जिन्हें फिर से हटाना पड़ता है। तो जानेंगे सब कुछ। आइए आगे जानते हैं कि इसके पीछे की साइंस क्या है। तो दोस्तों देखिए ये ब्लेड है, अब दिखाएंगे कि इसे पानी में तैराया कैसे जाता है। इसको इस प्रकार पकड़ेंगे हॉरिजॉन्टली और इसी प्रकार इसको पानी में छोड़ देंगे। देखिए ब्लेड तैरने लगी, और इसका वैज्ञानिक कारण यह है कि इस पर उत्प्लावन बल काम करता है, मतलब कि ब्लेड के द्वारा हटाए गए पानी का भार ब्लेड के वजन से ज़्यादा होता है, इसीलिए ब्लेड तैरने लगती है। अगर ब्लेड के द्वारा हटाए गए पानी का भार ब्लेड के वजन से कम होगा तो ब्लेड डूब जाएगी। अगर हम इसे किसी भी चीज़ से टच करके तिरछा कर देते हैं तो फिर ये डूब सकती है। देखिए ये डूब गई। और इसका दूसरा हिस्सा और भी दिखाते हैं आपको कि अगर ब्लेड को हम ऐसे खड़ा ऐसे खड़ा डालेंगे तो ये डूब ही जाएगी। देखिए डूब गई। तो आपको पता चल गया कि ब्लेड के तैरने के पीछे का साइंस क्या है। तो दोस्तों अब दिखाते हैं आपको कि सुई कैसे तैरानी है। पहले हम एक छोटी सी सुई ले लेते हैं। देखिए ये छोटी सी सुई है। अब इसे तैराना कैसे है इसे हम सीखेंगे। इसके लिए आपको एक पतले कागज़ का टुकड़ा लेना है, उसको इस तरह से पानी में डाल देना है। पानी में डालने के पश्चात आप उसे तो इस पतले कागज़ के ऊपर हम सुई को ऐसे ही रख देते हैं, और सुई को रखने के बाद हम इसे दूसरी सुई के माध्यम से दबा के इसके कागज़ को निकाल लेते हैं। देखिए भली भांति सुई तैरने लगी है। तो इसके पीछे का भी साइंस उत्प्लावन बल ही है। उत्प्लावन बल का मतलब अभी आपको बताया था कि सुई के द्वारा हटाए गए पानी का भार सुई के भार से ज़्यादा है, इसीलिए सुई तैरने लगी है। तो आपको इसके पीछे की विज्ञान समझ में आ गई। आपको ये छोटा सा जादू देखने में मज़ा आई तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी करें। और देखिए इसे हम अगर थोड़ा सा भी टच कर लेंगे तो ये सुई डूब जाएगी। देखिए डूब गई। तो आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट में अपनी राय अवश्य दें। धन्यवाद।